यौ वाट्स आप गाईस कैसे आपसे भी लोग वालकम बैक टू नेधर गेम फ्लेयर वीडियो तो आज हम लोग दुबारा से वोल्स मोस्ट सडिस्वाइंग गेम खेलने जा रहे हैं जसका नाम है पावर वाश सिम्यूलेटर अभी तक जिनोंने चैनल को सब्सक्राइब नही है ऐसा लग रहा है से देखके कि जैसे 10-15 साल से किसी कीचन में डुबा के खड़ा कर रहा हो और गंदी की देखो भाई इसके चार तरफ भर के हैं यहां पर कैट के फूट प्रिंट्स वगारा अच्चे से दिख रहे होता है इरिया साफ हो गया है और कोई लिकर गया हुए यहां पर वाश में इसको मिटाओ बैंस की अभी धुलाई शुरू कर रहे हैं अभी बात है बहुत होगी फड़ा फट से स्कार को प्रॉपर वाश करना स्टार्ट करते हैं तो मेरे पास आप देख पार है जो वाश है ना कुछ इस टाइप का है इसमें कुछ इस टाइप का काम करते हैं बढ़ जब पानी स्प्रेड होगा तो फिट क्लीनिंग धंग से नहीं होती है वाकियार सब्सक्राइब कर दे रहा है थोड़ा सा लिग दे रहा है तो मां सब्सक्राइब के लिए पहले से ही ठीक है सब इतना लिग दिया है बटन दवा दो छोड़ो छोड़ो मेरे पास इतनी जादा बढ़िया बढ़िया मशीन से इसको वाश करने के लिए मैं सिंपल वाले कियों यूज कर रहा हूं तो मैंने आपर ना अभी एक सोप नोजल लगा दिया है और अब देखना हो भाई कितनी जादा बढ़िया तरीके से याँ पर क्लीनिंग होने वाले vist चेक करता हूं जिए भली थे थोड़ा भूँच सप्रेड हो किता हृँ ऐले को सब्सक्राइब यह PLN नहीं होरी है घाडि की मितलब होरी तोड़ी बहुत लिए और कह सकते नहीं भी हो रही क्योंकि जिस एरिया में clean gin took जाते हैं जैसे की मालो मैंने इधर क्लिनिंग कर दी ये एरिया पर अभी भी थोड़ा बहुत डस्त है और अच्छे से क्ली इस एक बारी तो फाइनल कुछ ऐसा होने वाला है वहाँ पर यह जाएगा जहां पर अच्छे से क्लीनिंग हो जाएगी एक काम करते हैं आधी आ रहा है गाड़ी क्लीन होने के बाद यहां पर नीचे कुछ तो यह रस्त है यार यह यह मार के देखू क्या नहीं पुरानी का रहा हो गया हो गया नाइस यह देखो इससे हो रहा हम लोग प्रैशर देखे करेंगे तो शायद अपना काम हो जाएगा नाइस यहां पर बाकि जो थोड़ा स्प्रेड वाला एरिया है वहां पर मैं यह ग्रीन वाला नॉजल यूज करूंगा तो यह थोड़ा सा स्प्रेड हो की काम करता है और अच्छा प्रैशर भी रहता है गाड़ी का टायर चमका के देखता हूं कि आखिरकार चमकने के बाद टायर में कैसी लुक आने वाली है यह दिखो बीच का यह वाला जो पार्ट है इसमें बहुत सारा रस्ट है इसमें यलो वाला मारता हूं यलो में क्या है ना कि प्रैशर भी अच्छा वेट यलो से नहीं हो रहा है यह पर प्रैशर जाएगा इसमें वह भी विदाउट नोजल करते हैं अकसाइड भी कोई गंकी नहीं है टायर हो गया माल लो वैसे एक चीज़ मैंने नोटिस नहीं करी अगर यहां पर मैं जो लिक्विड है उसको मेटल वाला कर दूंगा ना क्योंकि गाड़ी मेटल की है और मैं लिक्विड डाला उसमें वुड वाला तो शायद अब मेटल ब बहुत जल्दी क्लीन हो गई अब तो मतलब टेच करती चीज क्लीन होते जा रही है सीदा वैसे कर देखा चाहिए भी मैंने घाड़ी काफी अच्छी खासी क्लीन कर दिया बट पता है प्रॉब्लम क्या रही है जो कॉर्णर वाले पार से हैंडल वाला एरिया जहां पर पान और नीमार ना अब एक काम करते हैं घाड़ी में आधी लाइन डालते है क्योंकि वह लोग उस साइड का एरिया क्लीन नहीं करने वाले वह एक ही बार में बाद में होगा ठीक है बले या बहुत पुरानी कार हो लेकिन है बहुत अच्छी कंडिशन में विंडो की जितने भी पॉर्णर वाले पार्ट है ना वह सारे के सारे यार ख्लीण करना काफी ज्यादा हार्ड हो रहा है बागी विन्डू ग्लीनर के लिए मैं सुछ रहों क्यों यहां पर एक अकुछ ग्लास वाला है क्या ओ यह रहा ग्लास क्लीणर मुझे यह लगाना चाहिए था अब देखो ज लगी अग्तम नहीं कार आकर खड़ी हुए बट इसके पोजिट साइड से मैं आपको चलके दिखाता हूं यह देखो गाड़ी वैसी कि वैसी है बस मैंने यहां पर सब लिखा था बट अभी मैं कार को बहुत तेस्ट करने वाला हूं क्योंकि मैं सब कुछ समझ चुका मुझे मुझे का करने हैं सबसे पहले हैं यह आं पर हमने लिक्विट लगा कैसे टेमिल हैं तो तुरंत ही इहां पर सारे के वह अ पहले वो क्लीन करता हूं ताकि यह मैं वाल चैब में clean होता चाले जाएगा चामकी कप्लीन करने में ऊक यहां से यह देखो सारे के सारे पार्ट क्या मस्त क्लीन होते जा रहे है यार यह फूरी गाड़ी चमक गई इस तरफ से भी वैसे। इस तरीकी से clean करने में जो corner और à 8 भी तो मैं काम करूआ दो गर्णारम करदो गया करेंगे आपर चलो चलोचलोचलोचलोचल सफ़ाइए allora और में को ना एक अतु開始 ह्पास्केट नहीं कॉसाइए रहा है यह बैदि मेगेख मल्टी-पर्पर्पस स्टोन मेटल प्लास्टिक ग्लास मेरे को मल्टी परपस वाला चाहिए होगा क्योंकि जो रबर है उसका उप्शन है नहीं और यह क्लीन करने के लिए मल्टी परपस वाला ही नौजल मतलब शांपू लगाना पड़ेगा गाड़ी की रूफ तो मैंने देखी नहीं पड़ा-फ में बहुत तंकरती है यह एक ऐसी चीज है जिसके लिए मुझे यह यूज़ करना ही पड़ता है वरना बहुत टाइम लग जाएगा सही में मतलब जितने कॉर्णर्स है न वो इसके मिना समलों कंप्लिट होते ही है सब में इसका यूज है जैसे दिखो मैं आपको दिखाता ह नो यह एरिया क्लीट हो गया राइट सायट तो पूरी की पूरी ऑखंए है बट यहां पर सारे की सारी जो चीज है आगा आरे सारे सारे रह आपकर सारे एhen गंदिगी चोटी-मोटी नजर आ रही है जो जिसके ऐसे कुछ-कुछ पार्ट इंकम्प्लीट है वसे काई 98% क्लीनिंग हो चुकी है कुछ-कुछ एरिया ही रहा गहते जैसे की वाला मिरर रह रहा था यह मैंने कर दिया है अभी भी 98% ही है कहां रहेगी गंदिगी हेलो लेट अब भी भी रह रहे है कोई नहीं यहां पर हलका सा काम करना यह हो जाया कुछ डान अभी कुछ रह रहा है क्या अभी भी 99% कहीं तो गंदिगी है ओ वेट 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 यह दिखो चूटी-मोटी पार्ट पी रह गई है सारी यहां पर कर देता हम इसको प्लिन वह गया लेट से भी रह रहा होगा फिर तो यह फाइनली यह भी हुआ टायर रह गए वाला कहीं से तो दिखा रहा है रुको तो यहां से रह रहा था यह भी हो गया यार यह सही बत्तमीजी है पूरी गाड़ी वोश कर दी लेकिन समय नहीं आ रहा है कौन सा पार्ट रह गया और मैं विंग मिरर शाज से यही वाला होगा विंग में कुछ देखने में तो यह लग रहा है बत पता उचारो छहा है मैं चार यह रहे रहा था है हो इसके यूदर इस निदरगी रह最kal है बाई मार देता हूं एक बार पानी वैसे horn यह नहीं होगा है इसका यह horn ईगा अब रह रहा है wing mirror. इंग यह वाला ऐकृपर वाला यह तो clean था नीचे वाला तो निग देक्ट हो सकता है clean ना हो देखने में तो लग रहा है clean ट्राई कर लेता distint क्या पता यह वाला रह रहा था यार अब हो जाएगा बस इदर से और मारना पानी हो गया भाई फाइनली हमने इस पूरी की पूरी घाड़ी को चमका दिया है क्या थी कैसे से कैसा इसको बना दिया गया है आप लोग खुद देख सकते हो बहुत जादा सही लग रहे है भाई अभी बाकी यार आपको अगर आज की वाली वीडियो पसंद आही हो तो फड़ा फट जस वीडि झाल्टो झाल्योट